गूगल पिक्सल 3, पिक्सल 3, एक्सल आने वाले OnePlus 6T और Samsung S9 जैसे फोनों को टकर देने के लिए वर्ल सेकंड लाजेस स्मार्टफोन मेनुफेक्चरिंग कंपनी वावे ने अपने Mate सीरीज का तीन फोन लॉंच कर दिया है जिसमें है Huawei Mate 20X, Mate 20 और Mate 20 Pro और इस सुपर स्पेशल वीडियो एपसोर में मैं आपसे बात करने वाला हूँ Huawei Mate 20 Pro के फुल स्पेसिफिकेशन को लेके क्योंकि यही फोन देने वाला है सारे फोन को टकर नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है राज आरे हैं आप देख रहे हैं चैनल प्रोच ना हूँ अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है हम फोन के ऐसे कुछ फीचर को देखेंगे वन वाई वन करके जो इस फोन को 2018 का सबसे बेस्ट फोन बनाने वाले हैं तो जो इसका पहला फेचर है वो है इसका न्यू ए आई बेस्ट सेवन नैनो मीटर टेकनलोजी वाला किरिन 980 प्रोसेसर और ऐसा कहा जा रहा है कि सेवन नैनो मीटर बेस्ट किरिन 918 अपने पिछले चिपसेट 10 नैनो मीटर वाली टेकनलोजी से दूगना फास्ट है और उससे बहुत कम इसपेस लेता है डिवाइस में सेट होने के लिए इसके साथ साथ ये भी कहा जा रहा है कि ये कौलकम के स्नैप ड्रेगन 845 चिपसेट से बहुत अच्छा है और ये जो दूसरा फीचर है ये फोन को और दमदार और सांदार बना रहा है ये है इसका Reverse Wireless Charging फीचर मैं आपको बता दूं Reverse Wireless Charging फीचर क्या होता है माल लीजे आप कहीं Trouble कर रहे हैं और आपके साथ आपका दोस्त है और उसका फोन भी reverse wireless charging feature को सपोर्ट करता है अब आप दोनों स्टेबल कर रहे हैं और आपके पास charging socket नहीं है कि आप अपने फोन को charge कर पाएं और आपके दोस्त का phone है चार्ज और आप के phone में कम charging है और आप अपने phone को charge करना चाहते हैं तो अंडर डिस्प्ले फिंगर्फिंट सेंसर और यह चारो फीचर मिलके फोन को और दमदार और सांदार बनाते हैं और 2018 का सबसे बेस्ट फोन साबित करते हैं लंदन में मंगलवार को फोन तो लॉंच होई गया है अब हम इसके फुल स्पेसिफिकेशन पर पूरा डिस्कसन कर लेते हैं इस्टे बाई इस्टे प्रॉसेस में जैसा कि हम पहले और फोनों के साथ करते हैं तो सबसे पहले मैं फोन के डिजाइन से सुरू करूँगा और डिजाइन में सबसे पहले हम आते हैं फोन के लुक पे इसका फ्रंट और बैक पैनल ग्लास अल्मूनियम फ्रेम से बना हुआ है जो की डश्ट रिजिस्टेंच जैसे फीचर को प्रवाइट करता है कलर बैरियन पे आते हैं तो एमाल ग्रीन, मिडनाइट ब्लू, ट्विलाइट, पिंग गोल्ड और ब्लैक कलर अबलेवल है फोन का जो वेट है वो है 189 ग्राम्स का अब फोन के डिस्पले पे आते हैं तो सबसे पहले डिस्पले टाइप पे बात करेंगे डिस्पले रेजुलेशन की बात करूं तो फोन का रेजुलेशन 1440,320 पिक्सल का है और फोन में मिलना है आपको कवर्निंग गोरिला ग्लास डिस्पले प्रोटेक्शन तो यह हो गई फोन के डिस्पले तक की बात अब देखते हैं कि फोन का परफॉर्मेंस कैसा है तो फोन के परफॉर्मेंस में आएंगे तो सबसे पहले चिपसेट मैं आपको पहले बता चुगा हूँ कि आई सिल्कन कीरी 987 नैनो मीटर बेश टेक्नलोलजी का चिपसेट यूज किया गया है अब आते हैं फोन के मेमोरी वेरियंट पे जो फोन का मेमोरी वेरियंट है वो है 6GB, 128GB मतलब 6GB RAM, 128GB internal memory अब फोन में आप expandable memory card लगा सकते हैं जो कि नैनो memory card होगा 256GB तक आप अपने फोन को कर पाएंगे expand अब आते हैं फोन के camera section में जो कि फोन को और दमदार बनाता है इसमें triple rear camera दिया हुआ है जो कि पहला 40MP, दूसरा 20MP, तीसरा 8MP, एक एक करके discuss कर लेते हैं कि क्या-क्या है camera में तो जो 40MP है वो है wide angle 1.8 aperture के साथ, जो second camera है वो है 20MP का ultra wide sensor 2.2 aperture के साथ और जो तीसरा camera है वो है 8MP का telephoto, sensor के साथ 2.4 इसका aperture है और इसमें 5x optical zoom power का support भी मिलता है अब rear camera में जो आपको feature मिल ला है वो है dual LED tone flash का panorama और HDR video app का 170 frame per second पे होगा record तो भाईया यह हुआ rear camera की बात अब आते हैं phone के front camera पे या कहिए तो phone के selfie camera पे तो phone का selfie camera है वो है 24MP का 2.0 aperture के साथ यहां आपको मिलेगा HDR feature का support और आप यहां 1080p पे 30 frame per second के PPI से कर पाएंगे video को record और यह होगे phone के camera की बात और आपको बता दूँ कि Huawei ने अपने phone के camera में कोई कमी नहीं छोड़ी है front तो छोड़ी है इसका rear camera बहुत सांदार है इसके rear camera में बहुत जबर जस्त AI का यूच किया गया है अब आते हैं phone के battery पे जो phone की battery है वो है 42 mh की और जो इसमें आपको charging support मिलता है वो मिलता है type C का fast charging support जो की 70% charge लटाएगा 30 minute में मैंने आपको पहले ही बता दिया है इसके best feature में अब चलिए बात कर लेते हैं phone के कुछ features को लेके तो सबसे पहले बात करेंगे sensor में तो sensor में जो सबसे पहला feature आता है वो है 3D face unlock का feature तो मैं आपको बता दूँ कि Huawei ऐसा कह रहा है कि जितनी भी smartphone companies ने अपने face unlock का feature यूज किया है उसमें जो भी technology का यूज किया है उसमें ये सबसे best technology होगी क्योंकि ये आपको encrypted security provide करेगी उसके बाद इसमें है under display fingerprint sensor जो कि मैं आपको पहले बता चुका हूँ accelerometer है gyro है proximity sensor है barometer है compass sensor जैसे कई सारे feature से phone less है feature में आगे बढ़ेंगे तो देखेंगे phone fast battery charging को support करता है 40 watt पे जो कि मैं आपको पहले बता चुका हूँ आपके 30 मिनट में 70% battery charge उसके बाद आपको बता दूँ कि why wireless charging को support करता है reverse wireless charging को support करता है जो कि मैं आपको पहले बता दिया हूँ कि आपका दोस्त और आप आपस में charging को share कर सकते है उसके बाद जब पीचर में आगे बढ़ेंगे तो ये इसका डे मेरिट का है या मेरिट का है जो भी हो फोन में 3.5 mm का headphone jack अबलेबल नहीं है इसकी जगे पर आपको टाइप C का adapter मिलेगा अब बात कर लेते हैं फोन की इंडिया लांच को लेके कोई लिक नहीं है लेकिन ये phone number तक हो जाना च चेक करेंगे तो फोन लगबग 89,000 के आसपास आ रहा है लेकिन इंडिया में ऐसा नहीं होना चाहिए इंडिया में वावे कुछ सोच समझ के हिल ले आएगा फोन को तो भाया लोग ये था वावे में 20 प्रो का फुली स्पेसिफिकेशन वीडियो अगर आपको वीडियो आपका क्या विचार है नीचे कमेंट में जरूर बताएं और इसी तरीके से डेली टेकनलोजी अपडेट्स पाने के लिए चैनल को नीचे लाल रंगी बटन को दबा कर सब्सक्राइब कर लिए इसी के साथ सबको जै हिन जै भारत वन दे मातरम